हेलो फ्रेंड्स तो चालू करते हैं आज से लाइट चैप्टर जो कि आने वाले रर्भी ये लपी टेक्निशियन ग्रूप डी एक्जाम्स इसके अलावा जो भी अधर दूसरे एक्जाम्स हैं उनके लिए मॉस्ट इंपॉर्टेंट है शुरू करते हैं बेसिक से जो कि NCRT पर बेस्ट थियोरी है इसमें ट्रीवेस ये जो कोशन अनको थियोरी के रूप में इंक्लूड किया गया है तो चालू करते हैं इंट्रोडक्शन आफ लाइट से प्रकास प्रकास क्या होता तो प्रकास को उर्जा का एक रूप कहा जाता और ऐसे समझ सकते हैं प्रकास ये पंता कैसे है तो बहुत सारे चार्ज पार्टिकल्स होते हैं जो आपस में क्या करते हैं वाइब्रेट करते हैं उनके वाइब्रेशन से एक इलेक्ट्रोमेगनेटिक वेव क्रियेट होता है और उसी इलेक्ट्रोमेगनेटिक वेव का एक चोटा सा पाढ़ जो है वो लाइट कहलाता है और इस लाइट यानि प्रकास के अध्यन को हम लोग प्रकासिकी कहते हैं और इसका तरंग ध्यर जो होता है वो आपका कितना होता है जो इसका तरंग ध्यर जो हो होता है ठीक है अब इस यह एंगेस्ट्रन जो है यह क्या है जो तरंग धहर है आपका उसको हम एंगेस्ट्रन में मेजर करते हैं और इस एंगेस्ट्रन का सिंबल भी कई बार एक्जाम में पूछा गया है तो ध्यान रठेंगे इसका सिंबल कुछ इस तरीके का होता है ठीक है अब देखिए एक इंगेस्टन बराबर कितना होता है एक एंगेस्टन जो है यह किसके बराबर होता है एक एंगेस्टन जो होता है यह बराबर होता है दस के पावर माइनस दस मीटर के दस के पावर माइनस दस मीटर के बराबर होता है वन एंगेस्टन ठीक है अब अगर नैनो मीटर में तरंग धेर आपसे पूछा जाए नैनो मीटर में यदि तरंग धेर आपसे पूछा जाए तो कितना होता है नैनो मीटर में जो होता है तरंग धेर कितना होता है आपका यह होता है आपका 400 nm से लेकर 750 nm तक कहीं कहीं आपको 380 nm से लेकर 750 nm तक लिखा हुआ मिलेगा ठीक है यह nm जो होता है इसका value भी exam में कई बार पूछा गया है nm बराबर कितना होता है 10 के power minus 9 nm के बराबर होता है ठीक है धियान रखिएगा आगे देखते हैं जो प्रकास है इसका क्या रोल है हमारे लाइप में तो प्रकास जो है हमारे जीवन में इसका रोल का है प्रकास के कारण जो है कोई भी वस्तु हमें दिखाई परती है वो दिखाई कैसे परती है तो जब प्रकास उस वस्तु पे गिरता है और वापस reflect होकर हमारी आँखों तक पहुंचता है तो वस्तु हमें दिखाई देती है तो जो वस्तु हमें दिखाई देती है सभी का color अ हमारे आंखों तक पहुंचता है और वह वस्तु हमें उसी कलर की दिखाई देती है अगर कोई वस्तु काली दिखाई पर रही है इसका अर्थ यह है कि वह वस्तु उस पर परने वाले प्रकास को पूरी तरह क्या कर ले रहा है कोई वस्तु जो है अगर किसी कलर की दिखाई पर रही है इसका अर्थ है कि वो वस्तु उस कलर को reflect कर रही है ठीक है और ध्यान रखेंगे कि कोई वस्तु सपोस कर लेता है लाल है तो अगर उस पर हम लोग लाल रंग डालेंगे या स्वेत रंग डालेंगे तो वस्तु लाल दिखाई देगी इसके अलावा अगर कोई भी रंग उस पर डालेंगे तो वो वस्तु हमें काले दिखाई परेगी कोई वस्तु अगर हरा है तो उस पे जदी हरा रंग डालेंगे या स्वेत रंग डालेंगे तो वस्तु हरा दिखाई देगा इसके अलावा कोई रंग डालेंगे तो वस्तु हमें काले दिखाई परेगी कहने का अर्थ है कि कोई वस्तु जिस रंग की है उसी रंग की दिखाई देगी कब जब उस पे सेम कलर का प्रकास डाला जाए या स्वेत प्रकास डाला जाए उसके अलावा जदी कोई प्रकास उस पे डाला जाएगा तो वस्तु हमें कैसी दिखाई देगी काली दिखाई परेगी जिस तरह आप टेबल में देख सकते हैं और इस पे question भी पूछा गया था previous year में एक question था इस पर कि जो पेर के पत्ते होते हैं उन्हें यदि पीले रंग से देखा जाए तो वो किस color के दिखाई परेंगे तो पेर के जो पत्ते होते हैं वो किस color के होते हैं पेर के पत्ते हर color के होते हैं तो यदि उन पे पीला रंग डाला जाए तो वो क्या करेंगे उस रंग को एब्सॉर्ब कर लेंगे कोई भी रंग रिफ्लेक्ट नहीं करेंगे तो उस कंडिशन में वो कैसा दिखाई देगा काला दिखाई देगा ठीक है आगे जिससे लाल, हरा और नीला रंग का जो प्रकास होता है इसके मिसरन से स्वेथ प्रकास जो है उत्पन किया जा सकता है तो इसी कारण से जो लाल, हरा और नीला जो होता है इसको क्या कहा जाता है प्रात्मिक या मूल रंग कहा जाता है इसके अलावा जो रंग होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है गोन या दूत्यकरंग कहा जाता है ठीक है और क्या है ध्यान रखेंगे कि ऐसे दो करण जिनको मिलाने पर स्वेथ प्रकास उत्पन हो ठीक है उन्हें एक दूसरे का क्या कहते हैं पूरक कहते हैं सही है आप टेबल में हैं देख सकते हैं आप जैसे इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं जैसे लाल और नीला कलर को मिलाने से आपका क्या बनता है लाल और नीला को ज़दी आप मिलाते हैं तो क्या बनेगा मेजेंडा कलर बनेगा तो मेजेंडा जो है वो ड्वित्यक रंग कहलाएगा इसी तरह लाल और पीला को मिलाने पर आपका पीला कलर बनेगा इसी तरह हरा और नीला को मिलाने पर आपका सियान कलर बनेगा जिसको पीकॉक नीला भी कहते हैं इसी तरह लाल और सियान को मिलाएंगे तो स्वेथ कलर बनेगा तो ये लाल और सियान जो है एक दूसरे के पूरक कलर कहलाएंगे इसी तरह हरा और मेजेंडा जो है इनको मिलाने पर स्वेथ कलर बनेगा तो ये दोनों एक दूसरे के पूरक कहलाएंगे इसी तरह पीला और नीला को एक दूसरे से मिलाने पर आपका स्वेथ कलर बनेगा तो नीला और पीला एक दूसरे के पूरक कलर कहलाएंगे ठीक है तो ये question पूछा जा सकता है ठीक है कि लाल का पूरक रंग कौन सा होता है तो स्यान होता है हरा का पूरक रंग कौन सा होता है तो मेजंडा होता है नीला का पूरक कौन सा होता है पीला होता है ये ध्यान रखना होगा और एक्जाम में कई बार पूछा गया है कि प्रात्मिक कलर कौन कौन से होते हैं तो प्रात्मिक कलर कौन कौन से होते हैं लाल हरा और नीला यह प्रात्मिक कलर होते हैं ध्यान रखेगा अब यहां देखते हैं सभी विदूत चुम्बकिये तरंग जो है यह क्या होता है अनुप्रस्त तरंग होता है सभी विदूत चुम्बकिये तरंग जो है यह क्या होता है अनुप्रस्त तरंग होता है तो हम उपर पर चुके हैं प्रकास क्या है एक विदू चुम्ब की तरंग है अर्थात प्रकास भी क्या होता है एक अनुप्रस्त तरंग होता है ठीक है ध्यान रखने के लिए आप ऐसे समझ सकता है कि पॉसे प्रकास और यहां बीच में पॉल लगा हुआ अनुप्रस्त और द्वानी जो होता है, यह क्या होता है, आपका द्वानी जो है, यह क्या होता है, अनुध्यार्यतरंग होता है, जिस्धान रखेगा इसको, और प्रकास जो है, अनुप्रस्त तरंग है और अनुध्यरे तरंग है ये दोनों किस तरह की तरंग है ये भी कोश्चन पूछा गया है तो ये दोनों यांतरिक तरंग होती है कैसी तरंग होती है यांतरिक तरंग होती है जिहान रखेगा कि यांतरिक तरंग जो है ये दो तरह का होता है एक तरंग होता है यह कितने तरह के होता है तो दो तरह के होता है अनुप्रस्त तरंग और अनुध्यरे तरंग ठीक है आगे जिसे प्रकास जो होता है यह क्या होता है आपका यह dual nature सो करता है मतलब कभी कभी यह तरंग की तरह वेवार करता है कभी कन की तरह वेवार करता है यह दोनों की तरह की वेवार करता है ठीक है तो इसमें जो प्रकास का तरंग सिध्धान्त है इसके कुछ गुन की व्याख्या करता है और कुछ गुन की व्याख्या इसका कन सिध्धान्थ करता है ठीक है तो इसमें ये कोशन पूछा जाता है कि प्रकास के तरंग गुन के सिध्धान्थ पर किसकी व्याख्या मतलब की गई है या कर सकते हैं तो आपको ध्यान रखना होगा ये कौन-कौन से होते हैं तो जैसे प्रकास का परवर्तन हो गया प्रकास का अपवर्तन हो गया प्रकास का एक सीधी रेखा में गमन प्रकास का विवर्तन प्रकास का वैतिकरन प्रकास का धुरुवन ये सब ही जो है प्रकास के तरंग सिध्धान्द पर अधारित है इसके अलावा जो प्रकास का कंद सिध्धान्द है उस पर अधारित है फोटो इलेक्टिक इफेक्ट और कामपटन सिध्धान्द ये जो है ये प्रकास के कंद सिध्धान्द पर अधारित है तो इसमें आपको ऑप्शन डालके पूछा सकता है ठीक है कि इसमें से कौन प्रेकास के कंसिध्धान पर अधारित है तो ये ध्यान रखेगा दो को ध्यान रखेगा कामपटन सिध्धान और फोटो इलेक्टिक इफेक्ट जो है कंसिध्धान पर इसके अलावा जो भी है वो तरंग सिधान पर अधारित है ठीक है तो प्रकास जो है प्रकास के कुछ प्रकास के कुछ गुन की व्याख्या तरंग सिधान नहीं कर पाता उनका नाम धियान रखना होगा जो कौन-कौन से है प्रकास विद्यूत प्रवा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और काम्टन सिध्धान ठीक है यह जो सिध्धान थे इनकी व्याख्या जो है आइंस्ट्रीन द्वारा प्रकास के फोटोन जो आइंस्ट्रीन ने प्रतिपादित किया था दिया था प्रकास का फोटोन सिध्ध सिध्धान्त इसके द्वारा इनकी व्याख्या की जाती है आगे देखेंगे यह फोटोन सिध्धान्त क्या होता है ठीक है किये थे तो प्रकास विद्युत प्रभाव जो है किस ने दिया था यह आइंस्टेंट ने दिया था ठीक है और देखिए एक लाइन प्रकास जो है उर्जा के छोटे-छोटे बंडल या प्रकास के रूप में यात्रा करता है जिने क्या कहता है फोटोन कहता है ठीक है फोटोन का जैसे जो करेंट चलता हो तो करेंट क्या होता है एलेक्ट्रोन का एक पीम होता है ठीक है तो फ्लो अफ एलेक्ट्रोन को क्या कहता है हम लोग जिस तरह करेंट कहता है उसी तरह फ्लो आफ फोटोन को हम लोग क्या कह सकता है लाइट कह सकता है तो अगर हमारे उपर और प्रकास गिर रहा है इसका आर्थ क्या है कि बहुत सारा Photon Sequence में जो है क्या होता है हमारे उपर गिरता है उसी को लोग ऍथा है Light कहता है ठीक है सैan Electric Current में जैसे Electron का Flow होता है उस तरह Light में जो है क्या होता है Photon का Flow होता है दियान रखेगा इस चीज़ को Mability बना है न्यूटन नहीं बताया कि प्रकास अत्यंत सुक्ष्म कनों के बने होते हैं जिने कनिका कहते हैं ठीक है और यह सीधी रेखा में गमन करते हैं प्रकास के इस सीधे पत को क्या कहते हैं किरन कहते हैं ठीक है तो प्रकास का कनिका सिध्धान किस ने दिया था ये कोशन एक कन के रूप में माना था सबसे पहले किसने तो न्यूटन है ठीक है और ये खिरन जो होती है बाबू ये तीन तरह का होता है कैसा कैसा होता तो एक होता है अभी सारी किरन अभी सारी किरन क्या होता है अभी सारी किरन जो कहीं से आकर क्या हो एक बिंदू पर क्या हो वो अभी सारी किरन कहलाता है जो एक बिंदू से फैलता हुआ प्रतितो वो अब सारी किरन कहलाता है और एक समनांतर किरन होता है जो एक दूसरे के क्या होता है किरन समनांतर होता है तो ध्यान रखिएगा इस चीज को कि अभी जो प्रकास सीधी रेखा में गवन करता है इसी के कारण जो हमारा कि जो है सूर्य ग्रहन और चंद्र ग्रहन जैसा जो है भोगौलिक घटना अमारे कि यूनिवर्स में होती है ठीक है अब यह कैसे होती है वह आगे हम देखेंगे प्रकास जो है जब एक सीधी रेखा में गवन करता है तो क्या होता है जैसे सन तो एक जगे पर आपका इस्तिर रहता है ठीक है मून और अर्थ जो है यह क्या कर रहे होता है रोटेट कर रहे होता है ठीक है तो जब चंदरगरहन होता है तो अर्थ जो है क्या होता है सन और मून के बीच में आ जाता है तो जो सन का लाइट है वो पूरी तरह जो है मून पर नहीं परता है तो मून पर जहां जिस पोजिशन पर light नहीं परता है वो हमें धूंदला दिखाई परता है तो इसे हम लोग क्या कहते हैं चंद्रग्रान कहते हैं इसी तरह जब मून जो है घुमकर बीच में आ जाता है तो सन का जो light है यह पूरी तरह जो प्रिथवी पर नहीं पहुंच पाता तो जब हम प्रिथवी से सन को देखते हैं तो सन के बीच में एक हमें धब्बा सा दिखाई परता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं सुर्य ग्रहन कहते हैं ठीक है यह ग्रहन होने के लिए जो है इन तीनों का सूर्य, पृत्वी और चंद्रमा का एक सीधी रेखा में होना अनिवार है धियान रखेगा इस चीज को प्रकास का कनिका सिध्धांद सबसे पहले प्रकास के कनिका सिध्धांद की व्याक्या ये दरकाते नाम के व्याक्यानिक ने की थी भीक है बाद में जो था Newton जो ठाइस सिध्धान्थ का और विकास किया ठीक है और एक कनिका सिध्धान्थ दिया ठीक है तो इस कनिका सिध्धान्थ का जो उस्रे है मेंली जो है Newton को दिया जाता है ये question पूछा गया है कई बार कि प्रकास का कनिका सिध्धान्त किस ने दिया था तो याद रखेगा प्रकास का कनिका सिध्धान्त जो है कि किस ने दिया था न्यूटन ने दिया था ठीक है अब आगे देखते हैं प्रकास का तरंगती सिध्धान्त प्रकास को तरंग किस ने कह तरगों से बना होता है ठीक है प्रकास का क्वंटम सिध्धान्थ ठीक है आयनेस्टिन ने 1905 में क्वंटम सिध्धान्थ प्रस्तुत किया था जिसके अनुसर प्रकास उर्जा बंडल बंडलों जिन्हें क्वंटा कहा जाता है के रूप में होता है ठीक है प्रकास के इन बंडलों को उन्होंने फोट सामंजस स्थापित किया Maxwell ने प्रकास के विदुद चुम्बकत्व का गनितिय सिध्धान्थ दिया था इनका विज्यानिक का नाम और सिध्धान्थ डिरेक्ट पूछ लिया जाता है तो इह धियान रखिएगा सबसे पहले quantum सिध्धान्थ जो अगर पूछा जाए किस ने दिया था तो option में अगर Einstein और Plank दोनों हो तो आप Plank दियान रखिएगा कि सबसे पहले quantum सिध्धान्थ किस ने दिया था Max Plank ने दिया था ठीक है देखते हैं आगे प्रकास की चाल ठीक है तो सबसे पहले प्रकास के चाल के बारे में कैसे तो ब्रियस्पती ग्रह जो है इनके उप ग्रहों की गति को देखकर इनोंने प्रकास के वेग का ज्याद किया था ठीक है निर्वात में जो प्रकास का चाल होता है इस सबसे अधिक होता है ठीक है कितना तो 2.99792458 गुने 10 to the power 8 के बराबर होता है ठीक है लग भग तीन गुने 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकंड या किलो मीटर प्रति सेकंड में बात करें तो 3.00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, 9776 किलो मीटर प्रति सेकेंड ठीक है मील प्रति सेकेंड में बात करें तो कितना होता है आपका 1,86310 मील प्रति सेकेंड ध्यान रखिएगा कभी-कभी यह पूछा जा सकता है ठीक है निर्वात स्वरी निर्वात की तूलना में हवा में प्रकास की चाल 0.03% कम हो जाती है पानी में 25% कम हो जाती है और कांच में 35% कम हो जाती है ठीक है यह आगे समझ में आएगा क्यों कम हो जाती है ठीक है जब हम लोग प्रकास का अपरता नांग परहेंगे वहाँ आपको समझ में आएगा यह चाल क्यों घट बढ़ जाता है ठीक है प्रकास की चाल किलो मीटर प्रति घंटा में कितनी होती है तो 1.1 गुने 10 के पावर 9 किलो मीटर प्रति घंटा होता है ध्यान रखिएगा प्रकास जो है एक वर्स में कितना यातरा कर सकता है किलो मीटर तक यातरा कर सकता है ठीक है जो सूरी का प्रकास होता है इसको प्रित्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है तो जो सूरी का प्रकास होता है इसको प्रित्वी तक पहुंचना मैं 8 मिनट 20 सेकंड का समय लगता है कई बार पूछा गया है Previous year question में देख लिजेगा चंद्रमा से जो प्रकास होता है वो प्रित्वी तक कितने समय में पहुंचता है तो चंद्रमा से प्रकास प्रित्वी तक यह कितने समय हों है यह यह 1.28 सीम एक 28 सेकेंड में जो है चंद्रमा का प्रकास प्रीथवी तक पहुंचता है passed यह भी पूछा गया है कई बार कि हम लोग प्रीथवी से स्द्रम का कित्ना प्रतीशद हिश्या देख पाते हैं तो हम लोग पंसवी से चंद्रमा का 59 परसेंटural वान जो है क्या होता है देख पाते हैं ओ कि जब प्रकास एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो प्रकास का तरंग धैर जो हा प्रकास का चाल बदल जाता है ठीक है परन्तु जो आवरिती जो होता है ये सुरूत पर निर्भर करता है ये माध्यम पर क्या है निर्भर नहीं करता है तो माध्यम बदलने पर जो है क्या होता है आवरिती नहीं बदलता है तो ध्यान रखेगा ये भी कोशन पूछा गया है क जब प्रकास एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो क्या चीच अपरिवर्तित रहता है तो आवरिती जो होता है वो परिवर्तित रहता है आवरिती नहीं बदलता है आवरिती जो है इसका मातर क्या होता है हस्ड होता है ध्यान रखेगा तरंग धेर का मातर क्या होता एंगेस्टन होता है ठीक है इसका सिंबल भी ध्यान रखेगा एक वाट टर्म ध्यान रखेगा लाइट इयर लाइट इयर प्रकास वर्स ठीक है यह क्या होता है लाइट के द्वारा प्रकास के दुआरा एक साल में जो चला गया दूरी होता है उसी को कहता है लाइट येर या प्रकास वर्स जो कितना होता है आपका 9.46 गुने 10 के पावर 15 मीटर के बरावर होता है ठीक है अगर इसी को किलो मीटर में कहा जाए तो 9.46 गुने 10 के पावर 12 कीलो मीटर होता है ये कोश्चन पिछली बार ELP में बहुत सेट में पूछा गया था तो इसको ध्यान रखेगा ये था लाइट का इंट्रोडक्शन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे प्रकास का परवर्थन प्लेन मीरर और उस पे कुछ कोश्चन भी करेंगे खाषके का इंट्रोड़क्शन प्लेते और रखेगे झाल झाल